है यूट्यूब फैमली कैसे आप उमीद करते हूं कि आप सब ठीक होंगे और हम भी सब ठीक हैं तो काफी गर्मी थी तो मेरा दिल चाहरा था कि मैं जूस पिए जब जाकर मैंने फ्रिज खोला तो फ्रिज में जूस बगारा तो सब मतलब खतम हो चुके थे तो मुझे एक दो मैंने का मैं आप लोगों से भी शेयर करूं तो चले आएं हम अपना जूस तयार करते हैं तो जो मैंने फ्रिज खोला तो फ्रिज में मुझे एक अदत खीरा मिला और मतलब कुछ लिमू पड़े थे लिमू का मैंने रस निकाला और मतलब मैंने सब कुछ काटते वे या दिखाया मैंने का मारी वीडियो का टाइम भी लंबा हो जाएगा काफी और मुझे थोड़ी जल्दी भी जूस पीने के लिए तो यह हमारा दो आंस है लीमू का रस और यह एक अदत खीरा है अब हम इसमें मतलब चार चमच तक रीबन चीनी के डालेंगे तो चली हम अपनी मतलब जूस की रेसिपी शुरू करते हैं और हम आपसे शेल भी करते हैं तो यह हम अपने अच्छा तो यह खीरा हमने इस जग में आट किया है अब हम डालेंगे चार चमच चीनी मतलब चार चमच मैं इस लिए डाल रहे हैं क्योंकि हजब जाइका इसमें आगी तो आप अच्छे से ग्रैंड करेंगे ताकि खीरे के चंग स्ना पीच में रहे हैं मतलब चूड़ चोटे और आप मेरी एक बात याद रखें कि हम जब यह खीरा मतलब चीलेंगे हम इसके बीज निकालने आप इस बात को लाजमी याद रखें तो चलिए हम अपने बराते हैं अभी आपने ना काप में दधρά ही यह काफी मतलब कम्प्लीट तरीक से ग्रैंड हो गया हम इसमें धालेंगे बरफ और यह भी छीरे की पीऊड़ी है अब यह मतलब मिलके हम इसको ग्रैंड करेंगे दूनों चीज़ों को ग्रैंड करने के बाद मतलब यह हमारा जूस तयार हो जाएगा एक ग्लास हमें मतलब इसमें और पानी मजीद या कोई भी चीज एड़ करने की जरूरत नहीं पड़ेगा हमेरा घ्री हो चुका है आप देख सकते हैं तो अब हम यह जूस ट्राइइ करेंगे कांसा बना है तकी जूस हमारा बहुत ही अच्छा बनाओं है तो आप भी लाज़मी यह जूस घर पर ट्राइआए करैं और आप मेरे चैनल को लाइक करें और बेला इकन को लाजमी प्रेस क करें ताके मेरी हर आने वाली नए वीडियो की नोटिफिकेशन आपके पास पहले सी आ जाए और चलिए हमा बखनी ड्रिंक खतम करते हैं